जैहन दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल सिभा Online Classes में दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन आर्मी में निकली एक ब़ुत बड़ी भरती के बारी में तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपके लिए इस भरती से related पूरी जानकारी देने वाले हैं जैसे दोस्तो आपके लिए यहाँ पर कौन-कौन से पोस्ट के लिए vacancies निकली हुई नहीं है उन पोस्ट में आपको apply करने के लिए आपकी जो age limit है आपकी जो education qualification है आपकी height, weight, chest मतलब जो भी चीज के requirement है पूरी के पूरी बताने वाले हैं इसके बाद में दोस्तो हम आपको यह भी बताएंगे कि यह जो भरती है वो कौन से state के लिए निकली हुई है और यह जो भरती है इसमें कौन-कौन से districts के जो candidates हैं वो apply कर पाएंगे उसके बाद में दोस्तो हम आपके लिए यह भी बताएंगे कि यह जो भरती है इसके online registration कब से कब तक होंगे और यह भरती कब से कब तक कराई जाएगी तो दोस्तो पूरी बीडियो को आज तक जरूर देखते रहिएगा क्योंकि बीडियो आपके बहुत काम की है तो चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी request है यार कि आपको अगर यह बीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करना और अगर आप इंडिन आर्मी में तयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें आपके लिए हमारे चैनल पर इंडिन आर्मी के साथ-साथ उनकी रिटन एक्जाम के लिए भी तयारी कराई जाती है तो चलिए दोस्तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो तो यह दोस्तो नोडिविकेसन जो कि मैंने पहले से ही डाउनलोड करके रखी हुई है तो सबसे पहले तो आपको बतादें दोस्तों कि यह जो भरती है 25 Mars 2021 से 6 April 2021 के बीच में कराये जाएगे ठीक है इस भरती की Online Registration gåse 17 21-9 March 2021 के बीच में आपके दोस्तों कराये जाएंगे ठीक है तो आज है दोस्तो 13 January और 24 January यानि कि कल से इस भरती की 저 Online Registration होंगे वह like Indian Army .nic.in पे आप कर सकते हैं उसके बाद में दोस्तो यहाँ पर कौन-कौन से पोस्ट के लिए भरती निकली हुई सबसे पहले आपको यह बता देना चाहता हूँ मैं दोस्तो तो यहाँ पर जो भरती निकली हुई है दोस्तों सभी पोस्ट के लिए यहाँ पर निकली हुई है जैसे दोस्तों आप देख सकते हैं Soldier General Duty तो सबसे पहले मां आपके लिए Soldier General Duty में क्या के चीज़ के requirement होगी आपको बता देता हूँ आपकी जो Age Limit है दोस्तो Soldier General Duty यानि की GD के लिए साड़े सत्रा से 21 साल होने चाहिए Age Limit आपकी साड़े सत्रा से 21 और आपकी जो Date of Birth है वो 1 October 1999 से 1 April 2003 के बीच में होना जरूरी है Height आपकी 169 cm Chest आपका 77 cm और आपको Class 10th Simple Pass होना जरूरी है जिसमें दोस्तों आपके 45% मार्ट होना जरूरी है और आपके जो किसी भी सब्जेक्ट में 33% मार्ट से कम नहीं होनी चाहिए ठीक है उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ आपको और बता देना चाहता हूँ कि अगर आप Class 12th यापके Class मतलब Graduation Pass है और आप GD में भरती देख रहे हैं दोस्तों तो आपके लिए यहाँ पर जो percentage है वो कोई भी matter नहीं करती है ठीक है लेकिन आपके किसी भी सिंगल भी सब्जेक्ट में 33% से मार्ट कम नहीं होना चाहिए उसके बाद में Solar Technical के बात करते हैं तो Solar Technical के भरती के लिए आपकी जो Age Limit है वो 16-17 से 30 साल तक होगी Date of Birth आपकी 1 October 1997 से 1 April 2003 के वीच में होनी चाहिए Height आपकी 169 cm Chest आपका 77 cm और आपके लिए इस भरती में अपलाई करने के लिए दोस्तों आपकी जो Education Qualification है वो है दोस्तों इस प्रकार कि आपको Intermediate Class पास होना चाहिए Intermediate में आपके पास में Physics, Chemistry, Math और English ये 4 सब्जेक्ट होना आनवार ये है किसी भी Total Sorry आपके जो Overall Percentage होगी वो 50% से कम नहीं होनी चाहिए और आपकी जो Overall Percent किसी भी Single Subject में आपके 40% मार्ग से कम नहीं होने चाहिए तो आप Soldier Technical के लिए अपलाई कर सकते हैं ठीक है उसके बाद में दोस्तो हम आपसे बात करने वाले है Soldier Technical Nursing Assistant अगर आप Nursing Assistant की भरती देखना चाहते हैं तो आपकी Age Limit सेम होगी एस Technical 17.3 साल Height आपकी 169 cm Chest 77 cm लेकिन यहाँ पर दोस्तो आपको Intermediate Pass होना जरूरी है और आपके साथ में आपके पास में दोस्तो Physics, Chemistry, Biology और English सब्जेक्ट होना जरूरी है Overall percentage 50 और किसी भी सब्जेक्ट में 40% मार्ट से कम नहीं होने चाहिए ठीक है उसके बाद में दोस्तो हम बात कर लेते हैं यहाँ पर Soldier Clerks तो Soldier Clerks और Store Keeper के अगर आप भरती देखना चाहते हैं तो आपकी जो Age Limit है दोस्तो साड़े सत्रा से तेस साल Height आपकी 162 cm Chest आपका 77 cm यहाँ पर दोस्तो आपकी Education Qualification में कुछ बदलाब किया गया है तो इसमें दोस्तो अगर आप Soldier Clerks के आफ रिस्टोर के परती भरती देखना चाहते हैं तो आपके पास में दोस्तो Intermediate आप पास होना जरूरी है Intermediate में आपके पास में दोस्तो Math और English होना जरूरी है 60% Mark से कम नहीं होने चाहिए और किसी भी सब्जेक्ट में 50% Mark से कम आपके नहीं होने चाहिए ठीक है उसके बाद में आता है Soldier, Tradesman, Tenth और Eight Pass इन दोनों में इतना ही अंतर होता है दोस्तों सब कुछ सेम होता है Tenth Pass और Eight Pass Soldier, Tradesman में लेकिन Housekeeper और Masskeeper की जो भरती होती है बो दोस्तों Only Eight Pass के लिए होती है और बाद की जो ट्रेट्स बची उन के लिए दोस्तों Soldier, Tradesman, Tenth Pass की भरती निकलती है मतलब आपको Tenth Pass होना जरूरी है दोनों ही भरतीयों के लिए आपकी जो Age Limit है, Height है Weight है बिल्कुल सेम होता है आपका Age Limit आपकी साड़े सत्रा से 30 साल Height 169 cm Chest आपका 77 cm लेकर आपको कुछ Education, Qualification में बदलाव किया जाता है तो आप अगर Housekeeper और Masskeeper के ट्रेट को छोनका किसी और ट्रेट में भरती देख रहे हैं तो आपको Class Tenth Simple Pass होना जरूरी है और आपके 33% Marks होना भी जरूरी है ठीक है? और आप अगर दोस्तो Soldat Treatment 8 Pass की भरती देख रहे हैं तो आपको Class Tenth Simple Pass होना जरूरी है ठीक है? तो ये तो बात होगी दोस्तो आपकी कौन-कौन से ट्रेट की भरती हैं निकली होई यह वो ठीक है? उसके बाद हम दोस्तो हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आपके यह जो भरती है वो किस स्टेट के लिए निकली होई तो यह जो भरती है दोस्तो वो ARO Gopalpur की तरफ से निकाली गई है दोस्तो ओडिसा के लिए और यह भरती है 25 मार्स से 6 अप्राल 2021 के बीच में होगी और इस भरती में दोस्तो ये जो district हैं आप देख सकते हैं आप नाम दिया गया है दोस्तो मैं आपको एक एक district का नाम पढ़के बता देता हूँ पूरी district का नाम आप पढ़ लिजी तो आपका नवरंगपुर, रवायागदा, उसके बाद में है दोस्तो, काला हंडी, उसके बाद में दोस्तो, आपकी नेक्स डिस्टिक है आपकी नौपडा, और कॉरापूत, अगर आप इन डिस्टिक के रहने बाले हैं उडिसा में, तो आप इस भरति में अपलाई कर सकते ह दोस्तो आज की वीडियो में पसे इतना ही अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे यूटुब चैनल सिभा ओनलाइन क्लासिस को सब्सक्राइब जलो करना तो चलिए दोस्तो जैहन जैवारत